Hello friends, welcome to all of you at YT study YouTube channel. So friends, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे पांच राज्यों के नए मुख्यमंत्रियों का नाम, वो भी Trick से, और साथ ही साथ इन पांच मुख्यमंत्रियों से जुड़े और भी महत्वपूर्ण फैक्ट्स। सो इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको ये सभी नाम अच्छे से याद हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ सबसे पहले हम देखेंगे Mizoram, और Mizoram की राजधानी आइजॉल। यहाँ के राज्यपाल हैं के राजशेखरन, मुख्यमंत्री हैं जोरमथंगा। ठीक है, अभी जो नए मुख्यमंत्री नियुक्त हैं उनका नाम है जोरमथंगा। तो बिल्कुल आसान सी Trick है दोस्तों, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, आप Mizoram में अगर लास्ट के तीन शब्दों को देखें जोरम, और इनके नाम में भी जोरम नज़र आ रहा है, तो ऑब्वियसली आपको पूरे पाँच साल तक ये भूल ही नहीं पाएगा। तो और आपको बता दूँ कि ये तीसरी बार अपने लाइफ में मुख्यमंत्री के पद पर सुशोभित हुए हैं, यानी कि ये तीसरी बार है और इससे पहले भी ये दो बार इस पद पर रह चुके हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बता दूं आपको कि जो पूर्व मुख्यमंत्री थे उनका नाम था पुलल थन हवला, और यहाँ पर अभी नए एक उप मुख्यमंत्री भी इस बार नियुक्त किए गए हैं जिनका नाम है तान लुइया। याद रखिएगा, हो सकता है क्योंकि पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं तो दो ही राज्यों में उप मुख्यमंत्री को नियुक्त किया गया है, तो ऐसे में हो सकता है आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप इनको याद रखिएगा। बता दूँ आपको कि एमएनएफ पार्टी के ये मुख्यमंत्री इस बार बने हैं। एमएनएफ का फुल फॉर्म याद रखिएगा, Mizoram नेशनल फ्रंट पार्टी। याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। अगला है दोस्तों अपना Rajasthan. Rajasthan की राजधानी है जयपुर और यहाँ के राज्यपाल हैं कल्याण सिंह, मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसको याद करने की Trick हो सकती है। देखिए, महान अशोक के बारे में आप जानते होंगे, भारत में एक तरीके से बहुत महान राजा थे, तो Rajasthan राजा से Rajasthan को हम ऐड कर लेंगे, ठीक है, और अशोक तो उनके नाम में ही है। इस तरीके से आप इसको Trick से याद कर सकते हैं और ये आपको कभी नहीं भूलेगा। फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि यहाँ के जो पूर्व cm थे उनका नाम है वसुंधरा राजे। आपको ये भी याद रखना है कि इससे पहले यहाँ पर कौन से chief minister थे उनका भी नाम आपको याद रखना है, क्योंकि परीक्षा में कुछ भी पूछा जा सकता है। और आपको बता दूं, Rajasthan में भी उप मुख्यमंत्री को नियुक्त किया गया है, उनका नाम है सचिन पायलट। केवल दो ही ऐसे राज्य हैं जहां पर उप मुख्यमंत्री को इस बार नियुक्त किया गया, Rajasthan और Mizoram. हमने दोनों से आपको डिस्कस किया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है Madhya Pradesh, और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल और यहाँ के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। साथ ही साथ इनको Chhattishgarh का भी अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। तो इस बार यहाँ के नए मुख्यमंत्री नियुक्त किए गए हैं, उनका नाम है कमलनाथ। ठीक है, कमलनाथ। तो इनको याद करने की Trick क्या होगी फ्रेंड्स, आपने कभी देखा होगा जो तालाब होते हैं, झील होते हैं, पोखरों में आपने देखा होगा तालाब, जो कमल का फूल होता है वो हमेशा बीच में ही खिलता है। ठीक है, तो भारत का जो बीच वाला हिस्सा, बीच वाला हिस्सा है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं Madhya Pradesh. ठीक है, तो Madhya Pradesh में इस बार कमलनाथ की सरकार बनी है। ओके, याद रखिएगा। और आपको बता दूं कि इसके पूर्व यहाँ के जो cm थे उनका नाम था शिवराज सिंह चौहान, जो लगभग पंद्रह सालों तक यहाँ पर मुख्यमंत्री के पद पर रह चुके हैं। चलिए अगले स्लाइड पर बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, तो अगला है Telangana, और Telangana की राजधानी हैदराबाद और यहाँ के राज्यपाल हैं ई एस एल नरसिम्हन, और साथ ही साथ और यहाँ के नए मुख्यमंत्री हैं फ्रेंड्स के चंद्रशेखर राव। के चंद्रशेखर राव, आपको बता दूं ये दूसरी बार यहाँ पर नियुक्त हुए हैं, यानी कि पिछली बार भी इन्हीं की सरकार थी और इस बार भी इन्हीं की सरकार है। तो ये टी आर एस पार्टी से हैं, जिसका फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है। तो टी आर एस का फुल फॉर्म है Telangana राष्ट्र समिति पार्टी। याद रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर हर एक बिंदु आपके लिए महत्वपूर्ण है, आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए। आगे बढ़ते हैं।
अगला है फ्रेंड्स Chhattishgarh, और Chhattishgarh की राजधानी अब जो है रायपुर नहीं रह चुकी, अब हो गई है अटल नगर। तो याद रखिएगा रायपुर अब नहीं रहा, अटल नगर हो चुका है राजधानी Chhattishgarh की। और यहाँ के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और मुख्यमंत्री हैं अभी जो नए नियुक्त हैं उनका नाम है भूपेश बघेल, भूपेश बघेल। ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ के अगर बात करें पूर्व मुख्यमंत्री की तो उनका नाम था रमन सिंह, याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स इसको याद करने की Trick क्या हो सकती है, देखिए आप मैप में देखेंगे तो आपको अभी किस राज्य में एक बाघ नजर आ रहा है, ठीक है, तो आप देखेंगे Chhattishgarh में ही आपको एक बाघ की फोटो नजर आ रही है। तो सबसे आसान Trick है यही, आप इसे भी याद रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स बस आज के लिए रखते हैं इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर आपका कोई सवाल या फिर कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और ऐसे ही क्रिएटिव एजुकेशनल वीडियोस के लिए YT Study YouTube channel को अभी सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए उस बेल आइकन को जरूर दबाएं। So friends thanks for watching this video. मैं जल्द मिलता हूं एक और कमाल की वीडियो के साथ। तो जय हिंद, वंदे मातरम।